तना एवं फल छेदक कीट का प्रकोप जो है ज़्यादा होता है। तो उस समय आपको देखना है कि जब तना में कीट आ जाए तो आप जो है उसको काट करके हटा दें और ऐसे नहीं फेंकें। अगर ऐसे फेंकेंगे तो फिर वयस्क तितली बनकर उड़ेगा, फिर आपके खेत में आकर के अंडा देगा। तो उसको चाहे तो मिट्टी के में ढक दें या जला दें। उसके बाद जो है तना एवं फल छेदक कीट के लिए दो तीन मुख्य दवा है, जैसे कि लार्मिन है। अगर लार्मिन का आप छिड़काव करते हैं तो एक ग्राम प्रति लीटर पानी में मिला करके छिड़काव करें। अगर आप फेम एक दवा है या कोराजेन है, दोनों में से कोई भी दवा जो है एक एम एल दवा तीन लीटर पानी में मिला करके छिड़काव करें। लेकिन कोई भी दवा आप जब छिड़काव करें तो कम से कम पंद्रह दिन के अंतराल पर तना छेदक एवं फल छेदक का नियंत्रण के लिए, क्योंकि आप अगर तुरंत दवाई डालेंगे और उसका असर जो है पंद्रह से बीस दिन के बाद दिखाई पड़ेगा। होता क्या है कि किसान भाई आप दवाई डालते हैं, उसके बाद तुड़ाई करते हैं तो लगता है कि नियंत्रण नहीं हुआ है, तो पुनः आप उसमें दवाई डालना शुरू कर देते हैं। उससे आपका उत्पादन भी घटता है, फूल झड़ता है, <coughs> उसके साथ साथ जो है आपको जो है लागत भी खेती का ज़्यादा आता है। उसके अलावा जो रस चूसने वाला कीट है, जैसे थ्रिप्स है, एफिड्स है, उनके लिए जो भी आपको सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड बोलते हैं, कन्फिडोर है, रोगर है, उसको अगर छिड़काव करते हैं, कन्फिडोर का जब आप छिड़काव करेंगे तो पॉइंट फाइव एम एल प्रति लीटर पानी में मिला करके छिड़काव करें। जब रोगर का आप छिड़काव करेंगे तो one point five M L प्रति लीटर पानी में मिला करके छिड़काव करने से जो है आपका नियंत्रण हो जाएगा रस चूसने वाला कीट का। अभी जो है हम लोग रासायनिक रासायनिक करते करते जो है एक तो हम अपना खेती का लागत को बढ़ा दिए हैं और दूसरा जो है कि हमारा मिट्टी भी उससे प्रभावित हो रहा है। साथ साथ जो फसल आपका जो फल निकल रहा है और जो उसको खा रहे हैं वह भी बीमार पड़ रहे हैं। तो हमको धीरे धीरे जो है जैविक की ओर आना होगा। लेकिन जैविक में भी जब बात करते हैं तो पहला जो है कि जैविक हम बाज़ार पर निर्भर नहीं रहें, हम जैविक जो है दवा जो है खुद बनावें। जैसे कि आप नीम का ले लेते हैं कि नीम का बीज बिनौला जो बोलते हैं उसका जो है आप जमा कर लें, उसको पाउडर पीस करके बना लें और एक लीटर पानी में 40 ग्राम जो है उस पाउडर को मिला करके और रात भर फूलने के लिए छोड़ दें। फिर उसका जो है सुबह जो है उसमें पानी मिला करके छिड़काव अगर करते हैं तो उससे होता है। उसके साथ साथ किसान भाइयों कुछ गौमूत्र से, नीम के पत्ता से, लहसुन और मिर्च से भी जो है दवा बन रहा है, जो आप अगर चाहेंगे तो हमारे अनुसंधान केंद्र पलांडू में आकर के उसके बारे में विशेष जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि किस तरह से अपने गाय के गौमूत्र और गोबर से जैविक कीटनाशक बना करके आप जो है फसल में कीटों का नियंत्रण कर सकते हैं।